हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज का मेरा टॉपिक है लोकतंत्र क्या है। दोस्तों, यह बोर्ड एग्जाम में काफ़ी महत्वपूर्ण है। यह टिप्पणी के रूप में पूछा जा सकता है, जो कम से कम आपको दो से तीन नंबर दिला सकता है। दोस्तों, आइए बात करते हैं अपने टॉपिक पर। सबसे पहले हम हेडिंग डालेंगे लोकतंत्र, जिसे अंग्रेजी में क्या कहते हैं, डेमोक्रेसी कहते हैं। देखिए आगे, लोकतंत्र जिसे प्रजातंत्र भी कहते हैं, ठीक है, लोकतंत्र कहिए या प्रजातंत्र, दोनों बात एक ही होता है। लोकतंत्र दो शब्दों से मिलकर बना है, ठीक है, जिसमें पहला है लोक प्लस तंत्र। इसमें लोक का अर्थ है जनता तथा तंत्र का अर्थ है शासन, अर्थात जनता का शासन। आगे देखिए, लोकतंत्र या प्रजातंत्र एक ऐसी शासन व्यवस्था या प्रणाली है जिसके अंतर्गत जनता अपनी स्वेच्छा से निर्वाचन में आए हुए किसी भी उम्मीदवार को मत देकर अपना प्रतिनिधि चुन सकती है। ठीक है, जनता क्या कर, कर सकती है, स्वेच्छा, अपनी स्वेच्छा अनुसार किसी भी उम्मीदवार या प्रत्याशी को अपना मत देकर क्या कर सकती है, मतलब प्रतिनिधि चुन सकती है तथा उसे विधायिका का सदस्य बना सकती है। ठीक है, वह अपने स्वेच्छानुसार किसी भी उम्मीदवार या उम्मीदवार को मतलब अपना मत देकर उसे प्रतिनिधि चुन सकती है और उसे विधायिका का क्या बना सकती है, सदस्य बना सकती है। उसके पास उतना अधिकार है। आगे देखते हैं, लोकतंत्र एक प्रकार की ऐसी शासन व्यवस्था भी है जिसमें सभी व्यक्ति को समान अधिकार होता है। ठीक है, लोकतंत्र कैसी व्यवस्था होती है, लोकतंत्र मतलब लोकतंत्र में भी एक व्यवस्था होती है, ठीक है, जिसमें सभी व्यक्ति को समान अधिकार होता है, यानी कोई भी व्यक्ति हो, जाति धर्म का हो, सबको समान अधिकार होता है। एक अच्छा लोकतंत्र वह है जिसमें राजनीतिक और सामाजिक न्याय के साथ-साथ आर्थिक न्याय का भी व्यवस्था हो। ठीक है, मतलब एक ऐसा मतलब अच्छा लोकतंत्र वह होता है जिसमें राजनीतिक भावना के साथ-साथ सामाजिक न्याय और आर्थिक न्याय का भी व्यवस्था हो। इस प्रकार देश में यह शासन प्रणाली लोगों को सामाजिक, राजनीतिक तथा धार्मिक स्वतंत्रता प्रदान करती है। ठीक है, ऐसी व्यवस्था अगर रहती है तो वहाँ के जो लोग होते हैं उसमें सामाजिक, राजनीतिक तथा धार्मिक जो धर्म के प्रति स्वतंत्रता होती है, सबको एक समान प्रदान की जाती है। तो I hope यह I hope कि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो। दोस्तों, अगर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक एंड सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के पास शेयर करें। धन्यवाद।